धाकरगल कंगने रनोत और बॉलिवूड आफ्ट्रेस जय बच्चन दोनों ही अपने बेबाग अंदास के लिए जानी जाती है लेकिन क्या हो अगर दोनों ही आपने सामने हो जाए क्यूं सोचने पर मजबूर हो गए ना पर ऐसा हम इसले कह रहे हैं कि जो वीडियो सक्त इंटरनेट पर खूब देजी से वाइरल हो रही है उसमें कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है दरसल मुंबई में महानायक अमीता बच्चन, मोमन एरानी, डैनी डैन्जोंगंपा, परीनीती चोपड़ा और नीना गुपतर जैसे कलापारों से सजी फिल्म मुचाया की हाली में स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई थी जिसको खास तोर पर अनुपम खेन ने और्गनाईस कराया था इस खास स्क्रीनिंग में अक्षि कुमार, सन्मान खान, कंगना रनाथ, अभिशेक बच्चन, भागे शिरी से लेकर तमाम बड़े स्टार्स पहुचे थे और हमने देखा है कि कंगना रनाथ, बेहती कम स्क्रीनिंग में नजर आती है, लेकिन इस भारवाय उचाहिए कि स्क्रीनिंग के लिए पहुची थी, जहां उनका सामना जया बच्चन से हुआ वाइरल हुई इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे जया बच्चन कंगना को इगनोर करतों नजर आ रही है जया बच्चन और कंगना रनाथ का ये वाक्य वीडियो में कैद हो गया है कंगना के सामने जया बच्चन काफी देट तक खड़ी नजर आती है वे भाग्य शरी से मिलने के बाद अनुपम खेर से भी मिलती है लेकिन मनी कर्मा फेम कंगना को अन देखा कर देती है इस वीडियो में कंगना के हाव बाव देख के भी आप यही कहेंगे कि मिस्स बच्चन ने अक्ट्रिस को इगनोर कर दिया वही इस वीडियो के साथ साथ एक और वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि जहां जया बच्चन ने कंगना को इगनोर किया था तो वही उनके बेटे अभिशेक बच्चन कंगना से गले मिलतों नजर आ रहे है दोनों ही बच्चन परिवार के सदस्य है लेकि दोनों का रवईया कंगना के साथ बेहद अलग था अब जया बच्चन ने कंगना के साथ ऐसा क्यूं किया ये तो कोई नहीं जानता पर आपको क्या लगता है कि ये करना सही था या गलत हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताए फिलाल आज की इस रिपोर्ट में इतना ही ऐसे एंटर्टेमेंट जगत की तवाम अप्टुडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा चैनल MDTV Entertainment धन्यवाद